गाइस, किसी भी बैंक में अगर आपका प्रधानमंत्री जन धन योजना का अकाउंट खुला हुआ है तो आपको बस ये फॉर्म भर देना है और पांच हजार रुपए आपके खाते में आपको मिल जाएगा। आज के इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि ये कौन सा फॉर्म है और सरकार ये पैसा आपको क्यों दे रही है, किस प्रकार से आपको फॉर्म भरना है, कहां पर जमा करना है, सारी जानकारी को चलिए समझते हैं विस्तार से। नमस्कार, मेरा नाम मनीष प्रजापति, आप सभी का एक बार फिर से वेलकम एक न्यू वीडियो में। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक जरूर कर देना। गाइस, ये बात आप सभी लोग जानते हैं कि प्रधानमंत्री जन धन योजना का जो अकाउंट रहता है ये एक सरकारी योजना के अंतर्गत खुला हुआ अकाउंट रहता है जिस पर आपको ढेर सारे बेनिफिट दिए जाते हैं। वैसे तो इस अकाउंट पर आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं, फ्री में रुपए डेबिट कार्ड मिलता है, जीरो बैलेंस अकाउंट रहता है और इंश्योरेंस के बेनिफिट भी इस अकाउंट पर आपको मिल जाते हैं, फालतू कोई चार्ज वगैरह भी नहीं करते हैं। लेकिन इन सबके बावजूद आपको इस अकाउंट पर एक बहुत ही जबरदस्त फैसिलिटी मिलती है जिसका नाम है ओवरड्राफ्ट। और इस ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी में आपको सरकार की तरफ से पांच हजार रुपए की एक क्रेडिट लिमिट दी जाती है जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं और अपनी जरूरतों को पूरा कर सकते हैं। अब इस OD लिमिट को लेने के लिए सबसे पहले तो आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा। ये फॉर्म आपको किस प्रकार से भरना है पहले हमें समझते हैं, इसके बाद आगे की जानकारी को समझेंगे।
तो गाइस, अभी मैं आ चुका हूं मोबाइल की स्क्रीन पर और ये ऑफिशियल प्रधानमंत्री जन धन योजना की Website है, आप यहां पर देख सकते हैं। अब नीचे आप यहां पर देखिएगा लिखा हुआ है प्रति परिवार पांच हजार रुपए तक की ओवरड्राफ्ट की सुविधा, यानी कि यहां पर स्पष्ट दसवें नंबर पे Website पर यह बात मेंशन है। अब मैं आपको फॉर्म दिखा दूं एक बार किस प्रकार से आपको जो फॉर्म भरना होता है, बट उससे पहले कुछ आप इसकी एलिजिबिलिटी जान लीजिएगा। देखिए बहुत सारे लोग क्या है फॉर्म तो भरते हैं लेकिन एलिजिबिलिटी पूरी नहीं करते हैं, जिससे कि उनके लिए ओवरड्राफ्ट लिमिट का फायदा नहीं मिल पाता है। तो सबसे पहली एलिजिबिलिटी यहां पर आती है एज की। अगर आपकी एज 18 साल से पैंसठ साल है तो ही आप ओवरड्राफ्ट के लिए किसी बैंक में अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपके अकाउंट से आधार कार्ड लिंक होना चाहिए, यानी कि आधार कार्ड सीडिंग डीबीटी लिंक होना चाहिए। अगर आधार कार्ड लिंक नहीं है तो आप अपनी बैंक से संपर्क करिएगा, उसको लिंक करा लीजिएगा। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि ये OD की लिमिट प्रति परिवार में एक व्यक्ति के लिए ही दी जाती है और इसमें भी महिला के लिए OD की लिमिट दी जाएगी। अगर महिला नहीं है तो पुरुष भी अप्लाई कर सकते हैं। आगे हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी की, तो आपका अकाउंट छह महीने पुराना होना चाहिए। जैसे आपने अकाउंट ओपन कराया, अब आप छह महीने बाद ही इस OD लिमिट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा आपके अकाउंट से पिछले छह महीने में कोई चेक वगैरह बाउंस ना हुआ हो, इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे। अब OD लिमिट मिलेगी कितनी, इसमें बड़ा कंफ्यूजन रहता है। तो देखिए मैं आपको पीडीएफ दिखाता हूं। इस पीडीएफ में यहां पर देखो स्पष्ट लिखा हुआ है औसत मासिक शेष राशि का चार गुना। अब ऐसा नहीं है कि आपके अकाउंट में एक लाख रुपए उसका चार गुना मिल जाएगा, कम से कम तो आपको पांच हजार रुपए ही मिलेगा, लेकिन यहां पर औसत राशि का चार गुना मिल सकता है। इसके अलावा बताया गया है कि पिछले छह माह के दौरान खाते में जमा राशियों के कुल जोड़ का पचास परसेंट।
मतलब छह महीने के अंदर आपके खाते में जो पैसा आपने जमा किया है उसका 50 परसेंट आपको यहां पर मिल सकता है और कम से कम पांच हजार रुपए ही मिलेगा। इस बात का आप ध्यान रखेंगे। अब आपको इसी के नीचे एक फॉर्म मिल जाता है और यही वो फॉर्म है जिसको आपको भरना है, जिसकी मदद से आप इस OD लिमिट का फायदा ले सकते हैं। अब देखो, ये जो फॉर्म है ये अलग-अलग बैंकों का अलग-अलग रहेगा, लेकिन मैं आपको जो प्रधानमंत्री जन धन योजना की Website है उस पर एक फॉर्म दिया है, इसके माध्यम समझाता हूं मैं आपको। इसका ड्राफ्टिंग बिल्कुल सेम रहता है, आपको बस बैंक का लोगो वगैरह मिलेगा ऊपर, वो आप देख लीजिएगा, बाकी इसी प्रकार का फॉर्म आपको मिलेगा। सबसे पहले आप पढ़ लीजिएगा, यहां पर लिखा हुआ है PMJDY के अंतर्गत BSBD खातों के ओवरड्राफ्ट के लिए ऋण आवेदन सह वचन पत्र। सबसे पहले यहां पर आपको शाखा प्रबंधक लिखा रहेगा, उसके नीचे आपको अपनी शाखा का नाम डालना है और अपनी बैंक का नाम डाल देना है। इसके बाद यहां पर आपको उस दिन की डेट डाल देना है जिस दिन आप ओवरड्राफ्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। आगे फिर आपको यहां पर महोदय लिखा रहेगा, उसके नीचे आपको विषय में बचत खाता संख्या यानी कि आपका जो प्रधानमंत्री जनधन वाला खाता है उसका अकाउंट नंबर डाल देना है। यहां पर फिर से आपको अपने खाते का नंबर डालना है। यहां पर आपको अमाउंट डाल देना है कि आप कितने रुपए के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। बैंक यहां पर आपको OD की लिमिट देगी तो अपने हिसाब से, लेकिन आप यहां पर अपने हिसाब से पांच हजार रुपए से कम डाल सकते हैं या फिर पांच हजार रुपए ही डाल सकते हैं कि ओवरड्राफ्ट की सीमा हेतु आवेदन करता हूं। आवेदक का नाम यहां पर डालना है आपके लिए, जन्म तिथि डाल देना है यहाँ पर, डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। इसके बाद पिता पति का नाम डाल देना है, अगर शादी हो गई है तो पति होंगे, अगर शादी नहीं हुई है तो पिता होंगे, तो यहाँ पर नाम डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको पता यानी कि अपना पूरा एड्रेस डालना है, तो यहाँ पर अपना पूरा एड्रेस डाल देंगे, आधार संख्या डालेंगे यहाँ पर अपनी, और इसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे। आय का स्रोत क्या है आपका, आप खेती करते हैं, जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, जो भी है यहाँ पर आप डाल देंगे। और इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी वार्षिक आय भी डालनी पड़ेगी कि आप पूरे एक साल के अंदर कितना रुपए कमा लेते हैं। इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलता है आठवें नंबर का, परिवार के सदस्यों का विवरण। तो जो भी परिवार में आपके सदस्य हैं उनका आपको नाम डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप नाम डालेंगे, क्या संबंध है आपका उनसे, क्या लगते हैं आपके, और यहाँ पर आपको उनकी वार्षिक आय रुपए में डाल देना है। इस प्रकार से आप सबका नाम डाल के उनकी आय डाल देंगे। नीचे फिर आपको यहाँ पर देखिए नौवें नंबर पे बहुत सारी जानकारी आपको मिलेगी, आप इसको पढ़ सकते हैं। अगर मैं सब कुछ आपको पढ़ के बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा। नीचे यहाँ पर ब्रांच मैनेजर अपनी सील लगाकर साइन करेगा और डेट डाल देगा। इस प्रकार से यहाँ पर आपको ये फॉर्म भर देना है। अब देखो ये फॉर्म आपको अलग-अलग प्रकार से मिलेगा, जैसे कि मैं आपको दिखा दूं, ये फॉर्म देखिएगा सिटी बैंक का है। अब सिटी बैंक का फॉर्म इस प्रकार से है, तो आपको इसी प्रकार का फॉर्म रहेगा अलग-अलग, किसी का इंग्लिश में किसी का हिंदी में, तो आपको देख लेना है जैसा ही फॉर्म है उसको आप भर देना है। और ये फॉर्म आपको आपकी ब्रांच से ही मिल जाएगा। आपका खाता किसी बैंक में हो, सरकारी बैंक में हो, प्राइवेट बैंक में हो, आपको अपनी उसी ब्रांच से OD का फॉर्म मिल जाता है। सो इस प्रकार से आपको ये फॉर्म भर लेना है।
तो गाइस अभी हमने जो फॉर्म भरा है इस फॉर्म को आपको अपनी बैंक में जमा करना है। जिस बैंक में आपका अकाउंट खुला है, आपका अकाउंट कोई सी बैंक में हो, सरकारी बैंक में हो या प्राइवेट बैंक में हो, कोई सी बैंक में अगर आपका अकाउंट है जो कि Jan dhan yojana वाला खाता होना चाहिए, तो आपको अपनी बैंक में जाकर के OD लिमिट का फॉर्म भर देना है। जैसे आप ये फॉर्म भरेंगे उसके साथ में आपको अपना आधार कार्ड का फोटोकॉपी लगाना है और पैन कार्ड का फोटोकॉपी लगाना है। ये सब डॉक्यूमेंट अटैच करके आपको अपने बैंक में जमा कर देना है। इसके बाद बैंक आपके डॉक्यूमेंट को चेक करेगा और आपके एलिजिबिलिटी के हिसाब से अधिकतम पांच हजार रुपए तक की एक OD लिमिट की फैसिलिटी आपके अकाउंट पे एक्टिव कर देगा। देखिए, ये होता तो एक लोन की तरह ही है, जिस प्रकार से लोन लेते हैं हम किसी बैंक से और उसको हम हर महीने भरते जाते हैं, इसी प्रकार से होता है, बट इसका थोड़ा सा लॉजिक अलग रहता है। क्या है, इसमें आपको कोई इंटरेस्ट नहीं देना होता है। अगर एक महीने के अंदर आप इसका पेमेंट कर देंगे तो कोई आपको इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट आप यूज कर पाएंगे। तो अगर आप हर महीने अपनी OD लिमिट का पैसा भरते जाते हैं तो आप सालों साल तक इसको यूज कर सकते हैं और कोई भी आपको इंटरेस्ट भी नहीं देना पड़ेगा। अगर आपको छोटा मोटा बिजनेस है या कोई जरूरत पड़ गई आपके लिए पैसे की, तो आप उस पैसे को निकाल सकते हैं और एक महीने के अंदर उसको आप भर देंगे। अब बहुत सारे लोग comment करते हैं कि हमारे लिए OD लिमिट की फैसिलिटी हमारी बैंक में मिलती ही नहीं है, हम जाते हैं फॉर्म भरते हैं लेकिन बैंक हमारे लिए OD लिमिट की फैसिलिटी नहीं देता है। देखिए, इसमें क्या होता है कि कुछ एलिजिबिलिटी होती है, किसी भी काम को करने के लिए कुछ कंडीशन होती है। तो इसकी कंडीशन ये है कि आपका जो अकाउंट है ये छह महीने पुराना होना चाहिए। इसी के साथ बताया गया है कि इस अकाउंट में कुछ आपने लेन देन किया हो, अकाउंट भले जीरो बैलेंस है लेकिन कुछ उसमें आपने ट्रांजैक्शन किए हो, कुछ उसमें लेन देन किया हो, आप थोड़ा बहुत उसमें बैलेंस मेंटेन करते हो, क्योंकि बैंक को भी लगना चाहिए ना भाई कि आप जो OD की लिमिट ले रहे हो इसको आप वापस कर पाओगे। अगर आपको OD की लिमिट दे दी और कल के दिन आपने वापस नहीं की तो भाई बैंक के लिए नुकसान हो जाएगा ना। इसलिए बैंक ये पहले चेक करती है कि OD की लिमिट जो आपको बैंक दे रही है उतना पैसा आप वापस कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे। तो अगर आपको आपकी बैंक OD की लिमिट नहीं देती है जनधन खाते पर, तो आप अपने अकाउंट को थोड़ा इस्तेमाल करिएगा, उसको आप थोड़ा यूज करिएगा और अपने अकाउंट में कुछ पैसा आप मेंटेन करिएगा। देखिए, जीरो बैलेंस अकाउंट होता है, लोग समझते हैं कि जीरो बैलेंस अकाउंट है तो जितना पैसा इसमें आया है तुरंत उसको निकाल लो, ऐसा नहीं है। जीरो बैलेंस अकाउंट का मतलब ये होता है कि आपको उसमें कोई मिनिमम बैलेंस का चार्ज नहीं कटेगा, अकाउंट में एक भी रुपए नहीं रहेगा तो बैंक कोई चार्ज नहीं काटेगी। तो आप इस प्रकार से इसको अप्लाई करिएगा, आपको OD की लिमिट मिल जाएगी। अब जो ग्रामीण क्षेत्रीय बैंकें होती हैं तो उन बैंकों में क्या होता है कि भाई ग्राहकों को ना इतने अच्छे सर्विस नहीं दी जाती, इसलिए ग्राहक जब इस प्रकार की फॉर्म जमा करने के लिए जाते हैं या फॉर्म मांगते हैं तो उनके लिए मतलब मना कर देते हैं बैंक वाले भाई आपको OD का लिमिट नहीं मिलेगा, आपको OD का फॉर्म भी नहीं मिलेगा। और प्रधानमंत्री Jan dhan yojana सरकार ने गरीब लोगों के लिए ही चलाई थी, जिसमें जो किसान लोग हैं, गरीब लोग हैं, जिनके पास बैंक अकाउंट नहीं है, बैंक में जाने से डरते हैं वो लोग, अकाउंट नहीं खुलवा पाते हैं, तो उनके लिए योजना चलाई गई थी। आजकल क्या हो गया है कि गरीब लोगों के लिए योजना बनाई जाती है लेकिन गरीब लोगों तक पहुंच नहीं पाती है। जिन लोगों का पावर होता है, जिनकी पहुंच होती है, वो लोग इन योजना को ले लेते हैं और गरीब लोगों का हक छीन लेते हैं। ये बहुत ही शर्मनाक बात है हमारे देश के लिए। अगर आपका इस योजना के अंतर्गत कोई अकाउंट नहीं है तो आप किसी भी सीएसपी पॉइंट पर जाकर के अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट ब्रांच में जाएंगे तो कई बार वहां पर आपका अकाउंट ओपन वो लोग नहीं करते। बट अगर आप किसी बैंक के ग्राहक सेवा केंद्र से अपना अकाउंट ओपन कराते हैं तो वो आपका अकाउंट प्रधानमंत्री जन धन योजना की स्कीम के तहत ही ओपन किया जाएगा। तो आप इस प्रकार से अपने प्रधानमंत्री जन धन योजना के खाते पर पांच हजार रुपए तक का एक ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी का लाभ ले सकते हैं। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद है वीडियो को लाइक कर देना। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।